हेलो फ्रेंड्स गार्डन स्पेशलिस्ट हिंदी चैनल पर आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे वांडरिंग जीव प्लांट के बारे में जिसको इंच प्लांट भी कहा जाता है इसका बोटैनिकल नेम है ट्रेडिस कैंशिया जबरीना बहुत खूबसूरत प्लांट है और इसको लगाना भी देख रेक भी बहुत ही आसान है देखे पीछे से भी आगे से भी कितने सुन्दर इसके पत्ते हैं जिसकी शोभा अलग ही है इसको हैंगिंग बास्केट में बहुत खूबसूरत लगता है ये प्लांट और इसको आप वैसे कहीं भी डेस्क टॉप पर कहीं भी लगा सकते हैं इसको रोशनी चाहिए पर ये थोड़े दिन कम रोशनी की जगा पर भी चल जाता है इसको आप हैंगिंग प्लांट की तरह लगाएं हैंगिंग बासकेट में तो बहुत सुन्दा लगता है ना जादा फरटिलाइज करने की जरूरत है इसको बस एक बर फरटिलाइजर शुरू में देदीची जब सीजन का स्टार्ट हो गर्मियों में ये बहुत अच्छे से फै पूरे ही spread हो जाता है और बहुत ही खुबसूरत शोभा वाले इसके पत्ते हैं और उसका सुंदर्य ही अलग है प्लांट का इसलिए ये पसंद किया जाता है बहुत और खुबसूरत बहुत ज्यादा खुबसूरत लगता है देख रेक भी बहुत कम है जब सरदियां आती हैं तो मैं इसको एक छोटे से गंटेनर में कर देती हूँ और जैसे ही गर्मिया आने लगती है, इसका मौसम स्टार्ट होने वाला होता है, तो मैं इसको खूब सारे बड़े-बड़े कंटेनर्स हैंगिंग बास्केट में लगा देती हूँ, देखे किते खुबसूरत पते हैं इसके और ये ट्रेलिंग स्टेंस की निकलती हैं जो आप किसी भी तरह अपनी तरह से इसको सजा सकते हैं मैंने तो इसको बहुत बड़े से एक कंटेनर में लगाया हुआ है और बहुत खुबसूरत लग रहा है ये और बहुत जल्दी फैलता है, बहुत सुन्दर इसके पत्ते होते हैं, और उस पर लाइन्स होती है, परपल कलर्स की लाइन्स होती है, इसमें दो तिन विराइटी जाती है, चाहे तो आप एक रेड कलर आता है, एक परपल कलर, और एक ये कलर आता है, तिनों ही बहुत खूब बबसूरत लगते हैं इसमें ज़्यादा फर्टिलाइज करने की तो जरूरत नहीं है पर पानी अगर आप इसको अच्छे से मौइस्ट रखेंगे तो यह प्लांट बहुत ही खुश रहता है और बहुत खीला रहता है और अगर आप ध्यान भी नहीं रखेंगे ज्यादा पान झाल टूरत लगत सबस्ट्छ लगता है हुशर ऑ्यादा इसक्ष्ण करने कज़ झाल नहीं है है।